दोस्तो आज का ये वीडियो में मेरे एक दोस्त के लिए बना रहा हूँ जिसकी कल एक train accident में death हो गई दोस्तो वो office जा रहा था और वो लेट हो रहा था तो वो एक चलती train में चड़ा और वहाँ पर वो डोर पर ही खड़ा हुआ था और थोड़ा आगे चलके उसका पैर disbalance हुआ और वो गिर गया दोस्तों हम अकसर देखते हैं कि मुंबई में सुबह local train की क्या हाल रहती है काफी लोग चलती train पकड़ते हैं काफी लोग डोर पर खड़े रहते हैं और कितने लोग वहाँ से गिर के मर चुके हैं तो आज मैं यह वीडियो बना रहा हूं और इस वीडियो में मैं अपील करता हूं हर एक company से उनके managers से कि please don't penalize your employees for being late कुछ companies में पॉलिसी है कि अगर आप लेट आते हैं तो आपका half day mark हो जाता है या फिर आपकी salary से cut किया जाता है और इसी के वज़े से लोग भागम भाग करते हैं चलती train में चड़ते हैं फिर दोर पे खड़े रहते हैं और वहां से slip होके कितनी बार लोग मर चुके हैं तो दोस्तो आज मैं वही request करना चाहता हूं companies से उन HR से कि अगर इन policies में जो late coming policies है इन में थोड़े से changes लाइए थोड़े से lenient रहे हैं ताकि लोग भी उस चीज़ को समझ पाएं और इतनी भागम भाग ना करें और साती में मैं आप सब लोगों से भी request करता हूं दोस्तों कि आपकी जिंदगी को इस तरह से जोखे में मट डालिए आपकी जिंदगी से important कुछ भी नहीं है अगर आप एक दो दिल लेट होते हैं चलता है लेकिन प्लीज इस तरह से चलती ट्रेन में मत चड़िये डोर पे तो जैसा कि कहा जाता है जब तक अपने पे नबीत है कोई फरक नहीं पड़ता कल मेरे दोस्त के साथ ऐसा हुआ और आज मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और मैं उमीद करता हूँ कि और किसी के साथ ऐसा ना हो और इसलिए मैं लास्ट टाइम फिर से request करूँगा companies और employees से क प्लीज इसके बारे में थोड़ा सा सोचिए और दोस्तों अगर आप इस चीज को support करते हैं तो मुझे comment section में hashtag it's time for change के साथ comment कीजे और इस वीडियो को जादा से जादा शेर कीजे तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगली बार एक और नए वीडियो में तब तक के लिए be be safe be happy